अगर साथियो आज एक और खास विश्य पर वीडियो ले करके आपके बीच बाए हैं जसा कि आपने टाइडल देख लिया होगा इस वोड़े बात करने वाला हूं मैं कई राज्यों में जो भी टू चाइल्ड पॉलिसी के बारे में चल रहा है कई साथियों ने सवाल पूछा डिसकुशन चल रहा था कई जगा पर तो लोग पूछ लेते सार आपकी राय क्या है आपको क्या लगता है टू चाइल्ड पॉलिसी होनी चाइए नहीं होनी चाइए पहली बात तो मैं बता दू मेरे दोई बच्चे हैं तो मुझे तो इससे कोई फर्क पढ़ने वाला नही बात करों तो मैं बता सकता हूं कि ये पूरी तरह से गरीबों के विरोध में है ये किसी जाती धर्म के विरोध में नहीं है या जाती धर्म के खिलाफ में नहीं है उसको रोकने के लिए ये गरीबों के विरोध में है गरीबों के विरोध में कैसी पहले तो आपने उन्हें सिख्षा नहीं दी। सिख्षित नहीं किया। झाय को पसार्त कानून को सरकारी सुषराय नहीं मिलेगी। इसले आपंगे पून नहीं लर पाइंगे । इसले वोट का अधिकार पर छालु भी जाएगा। अरे भाई आप जब तक 100% शिक्षित ना कर दो समाज को तब तक ऐसे कोई भी कानून गरीव रोधी ही रहेंगे, यह सारी समस्या शिक्षा की है, जो लोग जितना जादा पढ़ लिख जाते हैं, वहाँ पर आप आप देखें बच्चे कम होते हैं, वो समझ जाते हैं, मेरे प बच्चों का कारण कि जैसे मैंने बताया गरीव एक कारण है, और कई लोग यह कहा हैं कि नहीं, मुसल्मानों के जादा बच्चे होते हैं, तो अभी भारत सरकार का सर्वे, साइंसस का सर्वे, 2011 की रिपोर्ट भी है, 2015 की रिपोर्ट भी है, जो परिवारी सर्वे होता है, उसमें बताया गया है कि हिंदों और मुसल्मान कि नहीं है, और बल्कि जहां गरीब है चाहिए हिंदों या मुसल्मानों पहले, जो मिलेंगे यूग अमीर है मुओमन वहां कम मिलेंगे, वहां पर डो ब toil रिचे हैं या बहुत पर फैमिले में तीन बत्चे हैं, तो समस्य यह सिर्फ किसी जाती धर्म की नहीं है, और अगर आप रिकॉर्ड उठा करके देखो, जो लोग कानून मना रहे हैं, योगी अजितना जी सही देखी है, वो अपने पिता की साथवी संतान है, अब उड़ के पिता तो मुसल्मान नहीं रहोंगे, अब अब बे सिवा जिनके उमर अभी 20-25 साल है, उनके पिता जी कितने भाई थे, और अगली पीडी को देखे, अपने आस्पड़ोस में देखे, जाती धर्म से नहीं है, इसका संब्द, इसका संब्द आसिक्षा से है, इसका संब्द है, जितना हम पुरानी पीडी में रहे, जितना हम रूड इसका जाती धर्म से जादा संब्ध है और यह गरीब विरूधी है एक और चीज़ आगर आप इसको और थोड़ा डिटेल में समझेंगे तो असाम में कानून मना असाम सरकार ने कानून मना दो बच्चों का लेकिन उनने एकजम किसको किया दलीतों को आदिवास्यों को और ज पॉलिशी उनके उपर इंपलीबर नहीं होगी क्योंकि जातर दलेत जातर पिछले जातर चाइबागान में काम करने वाले मजदूर गरीब फैमिली से गरीब परिवारों से तो उनके जादा बच्चे हों गई क्योंकि यह बात उन्हें भी मालूम है अगर हम अगर पूरे देश को समझेंगे तो पता चलेगा देश में जादा तर लोग जो गरीब हैं वो उनके हाँ पर बच्चों की संख्या जादा मिलेगे आपको लेकिन यह तो समस्या अब समाधान क्या है क्योंकि आबादी भी बढ़ रही है रोकना भी है तो टूचल पॉलिसी बनाने में को लागू नहीं होगा उसके उपर खासकर से अमीरों पर जो इंकम टेक्स पर ही है उन पर कानून लगाया जाए कि उन्हें सरकार से सुविधा नहीं मिलेंगी अब समस्या है कि अमीर से क्या सुविधा चीने कि सरकार कोई सुविधा चीने की सरकार कोई सुविधा निर्भर ह झालर पर जातर को निर भर रहें जो मेर हैं मिदल ख्लास वो तो अपनी सुविधाओं के लिए हर चीज़ के लिए सिक्योर्टि के लिए प्राइवेटिक गाड़ रखतें बिजली कम अपर पर प्राइवेट है पानी प्राइवेट होता है उनका घाड़ी उनके पास अपनी सरकार को मैं सज़ेशन दे रहा हूं, सरकार क्या करें, अगर वाक़ी सीरिएस है सरकार, यह यह तू चाहिए ने, तो इसमें क्या करें, जितने भी उनका टेक्स पर ही है, उन सब पर यह लागो होगा, टू चैप पॉलिसी और जिनके दोसे ज्यादा बच्चे होंगे, उन पर कुछ साहता राश्टी दी जाएगी, मदद दी जाएगी, कोई प्राइज होगा उनके लिए, कुछ भी सरकार ऐसा करें, कि one child policy वालों को जो अमीर लोग हैं, और वो one child policy अगर adopt करते हैं, तो उनको reward मिलें, और जो two child policy को violet करते हैं, अमीर लोग, उन पर जुर्बाना लगाया गरीब हो पर ना हो, वो चाहिए किसी भी जाती, किसी भी धर्म का हो, अगर अमीर किसी भी जाती धर्म का है और वो two child policy को violet कर रहा है, तो उस पर सक्त कारवाई होनी चाहिए, और जो गरीब है, वो तो गरीब है, उसकी गरीबी को दूर करने के लिए को शिश करें, उसकी अ या इहत्याचाष है और ये हर गरीब के खिलाफ है कानून अब यहा तो सरकार टाय कर ले सरकार गखले कि हम तो गरीबों के विरोध में काम करेंगे और वयुरोधी सरकार गरीबों के हितमे हैं कि होना चाहिए जो सबसे अंतिम पायदान पर खड़ा वेकती है उसको सोच करके कानून बनाया जाने चाहिए ना कि उन लोग को सोच करके जो अमीर है जो सक्षम है बाकि इसका जाती धर्म से कोई सम्मन्द नहीं है मैंने आपको एक्जामपल दे दिये और आप भारत सरकार क जिसमें SC, ST, OBC सभी को मिला लिया जाए और अपर कास्ट में भी लगभग 83% में जब सर्वे किया गया तो दो से जाधा बच्चे हिंदू में मिले और मुस्लिम में भी लगभग यही परसेंटेज रहा है तो ऐसा नहीं है कि इसका इंपेक्ट हिंदू पर कम पढ़ेगा इसलिए मैं करा हूँ कि गरीब विरोधी कानून है और इन कानूनों को नहीं मनना ची और मनना ची तो इस तरह से मनने चीजिए लगाई ना क्या प्रॉब्लम है समस्य क्या है उन्हें भी तो पता चले मुकेश अम्मानी जी पर पता चले कि उनके तीन बच्चे है तो सरकार कानून पूरी तरह से गरीब विरोधी कानून है